नमस्कार, राम राम, आप सबको प्रणाम। मैं हूं Swami Ram Shankar और एक खास खबर देने के लिए हम इस वक्त ये वीडियो शेयर कर रहे हैं। आपको पता है दुकानों पर मदिरा की बिक्री आरंभ हो चुकी है। अब घर में मत रुकिए, यदि आपको मदिरा का लत है तो जाइए और खरीदिए। हाँ, लेकिन इतनी आसानी से नहीं मिलने वाली। उसके लिए आपको चिलचिलाती धूप में शायद एक घंटा, दो घंटा या इससे भी अधिक खड़ा होना पड़े। पता है, लगातार वीडियोस देख रहा हूँ, जो लाइन में लोग खड़े हैं ना, वो कोई गरीब नहीं है, अच्छे परिवार से आने वाले लोग हैं, सुविधा भोगी लोग हैं, ठीक है। अब जो आदमी बिना एसी के नहीं रह सकता, वो आदमी लाइन में खड़ा हुआ है केवल इस उम्मीद से कि उसको भी एक, हाँ, एक वो पैकेट मिल जाए जिससे अपने मन की जो प्यास है ना, उसे बुझा करके वो आनंद के सागर में गोते लगा सके। हाँ, अब किसी को आनंद मिलता है पीने से तो हम कैसे मना कर सकते हैं, पीजिए। अरे आप इस चाल को समझिए, सरकार के पास कोई आय का भी स्रोत नहीं है, इसलिए सरकार ने इन दुकानों को खोल के रखा है। क्यों खोला दुकान? एक तरफ तो सरकार कह रही है सोशल डिस्टेंसिंग का इस्तेमाल करें, ध्यान रखें, अपने आप को किसी के करीब न ले जाएं। वहीं दूसरी तरफ मदिरा के दुकान पर पूरी लंबी लाइन लगी हुई है और बहुत दूर दूर लोग नहीं हैं, बड़े आसपास लोग हैं। भैया ध्यान रखिए, सरकार तो अपने फ़ायदे के लिए मदिरा की दुकान खोल रखी है और आप अपने जिह्वा और मन के सुख के लिए उसको खरीदने हेतु तो दुकान पर खड़े हो जाएंगे। गलती से भी कोई कोरोना का संक्रमित व्यक्ति आपके संपर्क में आ गया तो पूरी परिवार की ऐसी तैसी हो जाएगी, फिर कोई नहीं बचा पाएगा। जो पैसा रुपया कमा के रखे ना, किसी काम नहीं आने वाला। कायदे से घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और अपने साथ साथ अपने परिवार के जीवन का परवाह करिए। इतना आसान नहीं है इस कोरोना संक्रमण से बचना, बहुत दिनों तक सजग सतर्क रहना पड़ेगा, ठीक है। जिन चीज़ों के बिना नहीं जी सकते उन चीज़ों को खरीदिए, भीड़ से बचिए। अरे ऐसे क्यों नहीं समझते कि हम सब अभी हॉस्पिटलाइज है अपने घरों में, हॉस्पिटल जैसा ही सीन है ना, कहाँ बाहर जा रहे हैं, कहाँ मौज मस्ती कर रहे हैं। तो घर में सुरक्षित रखिए अपने आप को, अपने परिवार को। एक मदिरा का सेवन नहीं करने से मर नहीं जाएंगे, ठीक है। इतने दिनों तक नहीं दुकान खुला था तो जीते थे ना, तो आगे भी जी लेंगे। क्या पता हमारी आदत हो जाए, हम जीने में कैपेबल हो जाएं, बिना मदिरा के इसी बहाने हम पूरी ज़िंदगी जी जाएं। कई सारे लोग ऐसा होते हैं जो सोचते हैं कि मदिरा छोड़ना है, छोड़ना है, छोड़ना है, क्योंकि बाजार में मिल रहा है तो छोड़ने की संभावना ही नहीं दिखती थी। अब जब बाजार में मिलना बंद हो गया था तो कुछ दिन हम छोड़ के रखे थे ना, हम नहीं मतलब तमाम वो जो पीते हैं उनकी बात कर रहा हूँ।
हम तो चिलम भी नहीं लेते हैं, गांजा भी नहीं लेते हैं। हमारा हमारा जो नेचर है, हमारी जो अपनी आदत है, वो अलग ही तरह की है। तो आप सबसे मैं रामशंकर हाथ जोड़कर विनती कर रहा हूँ कि सरकार के चाल में मत आइए। सरकार तो आपके जमा पूंजी को ऐंठने के लिए ये मदिरा की दुकानें खोल रखी हैं, ताकि उस विंडो से आप जाइए, एक शीशी खरीदिए और बदले में कुछ पैसे दीजिए, ताकि उसका जो आर्थिक कोष है, हालांकि गलत भी नहीं है, मैं मानता हूँ सही है, ठीक है, सरकार पास कोई जरिया नहीं पैसा कमाने का, पैसा हथियाने का, तो अब इसी बहाने वो अपने तमाम कर्मचारियों की ज़रूरत पूरी कर रही है। अब इसमें बहुत सारे लोग कहेंगे गलत है, गलत है, गलत है। फिलहाल आपातकाल में कुछ भी गलत नहीं है, सरकार के इस फैसले का हम स्वागत करते हैं, लेकिन हमको सावधान सतर्क रहना होगा, जागरूक होना होगा कि कहीं सरकार के इस फैसले की वजह से और हम अपने कमज़ोरी के कारण कोरोना से ग्रसित होने तो नहीं जा रहे हैं। साधुवाद, धन्यवाद, नमस्कार। अच्छा लगे तो शेयर करिए और लोगों तक मेरी बात पहुंचाइए। इस बात को कहने का तरीका मेरा अलग है, पर मकसद वही है जो हमेशा से रहा है। प्रणाम, धन्यवाद। संभव हो सके तो उत्तर प्रदेश सरकार पूरा भारतवर्ष कंप्लीटली ख़त्म कर दे मदिरा बिक्री, लेकिन नहीं कर सकते ना, क्योंकि कहा जाता है राज्य का जो सबसे बड़ा राजस्व का स्रोत है वो है मदिरा। सरकार एक तरफ से खूब ढेर सारे पैसे खर्च करके विज्ञापन करती है, पीना हानिकारक है, जानलेवा है, जिंदगी को बर्बाद कर देगा ये मदिरा और धूम्रपान, सिगरेट, गुटखा, खैनी, तंबाकू। लेकिन दूसरी तरफ उस पर बड़ा बड़ा मात्रा में कर लगा करके बेचा जाता है। तो ये चाल है, इस चाल से सरकार वाकिफ है, सरकार में बैठे लोग जानते हैं इस बात को, और हम नादान होकर के अपनी ज़िंदगी का तमाशा बनाए जाते हैं। खैनी पे खैनी, गुटखा पे गुटखा निगलते जाते हैं और अपनी ज़िंदगी को बर्बाद करते जाते हैं। बचे रहेंगे, सुखी रहेंगे तो आगे ज़िंदगी हसीन होगी। और अपनी आदतों के, अपनी कमज़ोरियों के कारण अगर कहीं कोरोना से संक्रमित हो गए तो आजकल पता है ना, मरने के बाद कोई कंधा भी नहीं देने वाला है। तय कर लीजिए भीड़ में जाकर मरना है कि बचना है। धन्यवाद।